हेलो, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज के आप इस वीडियो के माध्यम से जानकारी लेंगे कि आईटीआई में सबसे अधिक किस ट्रेड के लिए भर्ती आती है। यदि आपने भी आईटीआई कर रखा है या बहुत सारे छात्र इस वीडियो को वो देख रहे होंगे जिन्होंने अभी तक आईटीआई नहीं किया है, तो यदि आप आईटीआई करना चाहते हैं तो आप किस ट्रेड से आईटीआई करेंगे ये भी मैं आपको सलाह देने वाला हूँ। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इस तरह की कोई भी नॉलेज टाइप की वीडियो आप पाना चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा। तो चलिए आपको यहाँ पर मैं जानकारी देता हूँ कि आईटीआई में सबसे अधिक किस ट्रेड के लिए भर्ती निकल के आती है। जब से मैं यहाँ पर टीचिंग का कार्य कर रहा हूँ दोस्तों, आईटीआई वालों को पढ़ा रहा हूँ, तब से मैंने बहुत सारे वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया। उसके अनुसार मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूँ कि सबसे अधिक अब तक मैंने जो देखा है वो किस ट्रेड के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही है सबसे अधिक। तो यहाँ पर मैं आपको क्रमशः बताने वाला हूँ। मैं सबसे पहले यहाँ पर बात करूँगा फीटर की। अब तक मैंने जब देखा तब फीटर की वैकेंसी आती रहती है। कोई भी यहाँ पर बात करें किसी भी कंपनी के द्वारा या अप्रेंटिसशिप की बात करें तो उसमें जो जिक्र किया जाता है फीटर का ज़रूर जिक्र किया जाता है। तो फीटर आपका पहले नंबर पर है। दूसरे नंबर पर आपका आता है वेल्डर। इसमें भी आपको अप्रेंटिसशिप और कोई भी वैकेंसी railway से संबंधित आती है तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर आपको मशीनिस्ट थ्योरी भी देखने को मिल जाती है। मनिस्ट मशीनिस्ट में भी आपको यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल जाती है। जो छात्र यहाँ पर मशीनिस्ट से किए उनके लिए भी अच्छा है। इसके बाद चौथे नंबर पर आता है इलेक्ट्रीशियन। और बहुत सारे छात्र कहेंगे कि हमने इलेक्ट्रीशियन किया है, हमारा यहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। बहुत सारे मैंने यहाँ पर आपको जानकारी दिया भर्ती से संबंधी, उसमें इलेक्ट्रीशियन का जिक्र भी नहीं किया गया था। कुछ ऐसे भी यहाँ पर railway के भी जॉब आते हैं जिसमें इलेक्ट्रीशियन का जिक्र नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसको लिए मैंने इसको चौथे नंबर पर रखा है। उसके बाद यहाँ पर आता है आपका इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक। जो छात्र यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से किए हैं वो लोगों के लिए भी बेस्ट है ये इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक यहाँ पर ट्रेड, और उनके लिए भी वैकेंसी निकल के आती है। लेकिन मैंने इसको पाँचवें नंबर पर रखा क्योंकि इसकी बहुत ही कम आती है। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं रेडियो एंड टीवी रिसीवर की, तो इसके लिए बहुत ही कम आते हैं, इसको मैं इसलिए मैंने छठे नंबर पर रखा गया। उसके बाद मैंने यहाँ पर टर्नर थ्योरी को भी रखा है क्योंकि टर्नर की भी बहुत ही कम वैकेंसी आती है। आठवें नंबर पर आपकी आती है पंप एंड पाइप मैकेनिक, जो कि इसमें आपको बहुत सारे ऐसे भी आपको ट्रेड देखने को मिल जाते हैं जो कि इसमें फीटर वाले भी फॉर्म को फिलअप करते हैं, तो इसकी बहुत ही कम वैकेंसी आती है, लेकिन फीटर वाले में ये फॉर्म नहीं भर पाते हैं। इसके बाद यहाँ पर नौवें नंबर पर आती है पेंटर, इसकी बहुत ही कम वैकेंसी निकल के आती है। दसवें नंबर पर आती है आपके डीजल मैकेनिक, डीजल मैकेनिक बहुत ही कम, और सबसे कम की बात करें तो चौदह नंबर पर मैंने जिसको कवर किया है वो कोपा वालों के लिए। तो कोपा वालों के लिए सबसे कम वैकेंसी देखने को मिलती है। यदि किसी भी फॉर्म निकलता है, कोई भी फॉर्म निकलता भी है कोपा वालों के लिए, तो उसमें पदों की संख्या एकदम यहाँ पर न्यूनतम रहती है, मतलब बहुत ही कम रहती है जो कोपा वाले फिलअप करते हैं। इसके बाद दसवें नंबर पर आपका आता है डीजल मैकेनिक।
ग्यारह नंबर पर आपका आता है मोटर मैकेनिक से, जो छात्र आईटीआई के हैं उनके लिए भी बहुत ही कम वैकेंसी निकल के आती है। कारपेंटर के लिए भी ज़्यादातर कम वैकेंसी आती है। वायरमैन की बात करें तो इसमें वायरमैन की जब वैकेंसी आती है तो इलेक्ट्रीशियन वाले भी फॉर्म को फिलअप करते हैं, लेकिन जब इलेक्ट्रीशियन की वैकेंसी आती है तो उसमें यहाँ पर फिलअप नहीं कर पाते हैं वायरमैन। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर सबसे कम की बात करें तो सबसे कम यहाँ पर कोपा वालों के लिए वैकेंसी निकल के आती है। यदि आप आईटीआई के छात्र होंगे तो आपको ये वीडियो को माध्यम से कुछ जानकारी मिला होगा। जानकारी मिला होगा तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि और भी छात्रों के पास ये जानकारी पहुंचे और उसका वो लाभ उठा पाए। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आएगी। पसंद आई तो एक बार वीडियो पर लाइक जरूर कर दीजिएगा।